Delhi Sultanate के शासक Rajasthan पर कब्जा करना चाहते थे, लेकिन वे केवल पूर्वी भाग पर ही नियंत्रण रख सके, जबकि दक्षिणी और पश्चिमी भाग स्वतंत्र रहे। तभी Alauddin Khilji शासक बना। केवल 25 वर्षों में उसकी सेना ने Malwa, Gujarat और यहां तक कि दक्षिण भारत के कई हिस्सों पर कब्जा कर लिया। उसने इन सभी स्थानों को Delhi Sultanate का हिस्सा बनाने की कोशिश की, लेकिन इसमें कुछ समय लगा। Alauddin Khilji के उत्तराधिकारियों ने क्षेत्र का विस्तार करना जारी रखा और अंततः यह मोहम्मद बिन तुगलक के समय में अपने सर्वोच्च स्तर पर पहुंचा। Malwa, Gujarat और Devagiri Rajput राजवंशों द्वारा शासित अन्य राज्य थे। इन राजवंशों की स्थापना बारहवीं और तेरहवीं शताब्दी में हुई थी। प्रत्येक राजवंश पूरे क्षेत्र पर कब्जा करना चाहता था। जब दिल्ली के शासक इल्तुतमिश ने Gujarat पर आक्रमण किया तो दक्षिण से Malwa और Devagiri के शासकों ने भी Gujarat पर आक्रमण कर दिया। Devagiri के यादव राजवंश ने तेलंगाना में warangal यानी कि काकातिया राजवंश और कर्नाटक में होयसालों के खिलाफ भी लड़ाई लड़ी। इन प्रतिद्वंद्विताओं ने दिल्ली के लिए Malwa और Gujarat पर विजय प्राप्त करना आसान बना दिया और उन्हें दक्षिण की ओर बढ़ते रहने के लिए प्रोत्साहित किया। तुर्की शासक Malwa और Gujarat दोनों पर कब्जा करना चाहते थे, क्योंकि यह क्षेत्र बहुत महत्वपूर्ण थे और यहां के शासकों के पास बहुत सारा धन था। इन स्थानों की बंदरगाहों और व्यापार मार्गों तक पहुंच थी, जिसका अर्थ है कि वे सोने और चांदी जैसी व्यापारिक वस्तुओं से बहुत सारा पैसा कमा सकते थे। दिल्ली के शासकों को अपनी सेना के लिए घोड़ों की आवश्यकता थी। मध्य और पश्चिम एशिया में मंगोल दिल्ली के लिए समस्याएं पैदा कर रहे थे, इसलिए उन्हें अब उन क्षेत्रों से अच्छे घोड़े नहीं मिल सकते थे। इसलिए उन्होंने अरब और इराक जैसी जगहों से घोड़े लाना शुरू कर दिया, जो व्यापार का एक बड़ा हिस्सा था। बारह सौ निन्यानवे में Alauddin Khilji के दो महत्वपूर्ण सेनापतियों के नेतृत्व में एक मजबूत सेना Rajasthan से होते हुए Gujarat तक गई। रास्ते में उन्होंने जैसलमेर पर आक्रमण कर उस पर कब्जा कर लिया। Gujarat के राजा रायकरण को तब आश्चर्य हुआ जब सेना अचानक आ गई। उसने जवाबी कार्रवाई नहीं की। Alauddin की सेना ने अनहिलवाड़ सहित कई शहरों को लूटा, जहां सुंदर इमारतें और मंदिर थे। प्रसिद्ध सोमनाथ मंदिर को भी लूटा गया। सेना ने ढेर सारा खजाना इकट्ठा किया, यहां तक कि खंभात के धनी मुस्लिम व्यापारियों को भी नहीं बख्शा गया। मलिक काफूर को इसी Gujarat आक्रमण के दौरान पकड़ लिया गया और Alauddin Khilji को सौंप दिया गया। बाद में इसी मलिक काफूर ने सुल्तान के दक्षिणी सैनिक अभियानों का नेतृत्व किया। Gujarat पर अब Delhi Sultanate का नियंत्रण था। Alauddin के लिए सत्ता संभालना बहुत आसान था, क्योंकि Gujarat के राजा रायकरण को उनकी प्रजा पसंद नहीं करती थी। उसका एक सलाहकार उससे नाराज हो गया और उसने alauddin को Gujarat पर आक्रमण करने को कहा। रायकरण की सेना अच्छी तरह से प्रशिक्षित नहीं थी और उनके नेता चीजों को प्रबंधित करने में बहुत अच्छे नहीं थे। Devagiri के राजा रामचंद्र की मदद से रायकरण ने किसी तरह दक्षिण Gujarat के एक हिस्से पर अपना कब्जा कायम रखा। रायकरण को Devagiri के यादव राजा का मदद देना यादवों के राज्य पर Delhi Sultanate के आक्रमण का एक अतिरिक्त कारण था।